नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक और खास जानकरी आप लोगों के लिए लेकर एक बार फिर से हाजिरें दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे खीरे के छिलकों के फाइदों के बारे में जी यां दोस्तों आपको जानकर हेरानी होगी कि खीरा ही नहीं इसका छिलका भी हमारे स्वास्ति के लिए इतना ज़्यादा पोश्टिक और इतना ज़्यादा स्वास्ति वर्दक होता है कि आपने आज से पेले नहीं सुनाओगा जी यां दोस्तों इसमें घुलनशिल फाइबर पाये जाते हैं ये पेट के केंसर का प्रकरतिक इलाज भी माना जाता है जी यां दोस्तों खीरे का छिलका अग घुलनशिल फाइबर से भरपूर होता है ये फाइबर आपके पाचन तंतर के लिए बहुत अच्छा माना जाता ह यह कबज की समस्या को दूर करता है और इसके सेवन से आपके पेट नियमित रूप से साप रहता है दोस्तो एक स्वस्त आहार के लिए महलाओं को नियमित रूप से 25 ग्राम फाइबर और पूरुशों को 38 ग्राम फाइबर की आवशकता होती है और छिलके समेत खीरा खाना यह मददगार होता है जो शरीर में स्वस्त हड्डियों के रक रकाओ, सेल के विकास और रक्त के थक्कों को बनने से रोकने में एक महत्वपूर्ण भूमे का निबाता है दोस्तो खीरे के मुकाबले छिलके में विटामीन के बहुत अधिक मातरा में पाये जाता है छिलके स समेत खीरे के बावल में लगबग 59 माइक्रो ग्राम विटामीन के होता है जबकि छिले हुए खीरे में इसकी मातरा मातर 9 माइक्रो ग्राम होती है इस विकार विटामीन के के इसमें सम्मिलित होने से यह हमारे लिए काफी ज़्यादा स्वास्त वर्दक चीज बन जाती है द छिलके समेट खीरा खाना तो और भी ज़्यादा फाइदेमंद होता है। इसके एक सलाइस में केवल एक केलरी होती है। भूग लगने पर अगर आप खीरे से तयार सलाद बना कर खाएंगे तो तीन दिन में लगबग दो किलो वजन तक आप घटा सकते हैं। जी यां दोस्तो है ना एक कमाल की बात। इसके लावा दोस्तों छिलके समेट खीरा खाने से आपकी कमजोर होती हुई नजरे भी ठीक होने लगती हैं। क्योंकि खीरे का छिलका बीटा के रोटीन विटामिन A के प्रकार का चीपा हुआ स्त्रोत होता है। बीटा के रोटीन आख के स्वास् हाला कि विटामिन A कई प्रकार की चीजों में पाए जाता है। लेकिन बीटा के रोटीन खीरे के छिलके में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। दोस्तों खीरा खाने से वजन कंट्रोल में रेता है और इसका छिलका तोचाखो निखाने में मददकार करता है। जी हां एलोवेरा जेल मिला ले एलोवेरा की जगे थोड़ असान गेहूं का आटा भी आप मिला सकते हैं उसके बाद इस पेश्ट को अपनी तोचा पर लगाए इससे तोचा में ताजगी बनी रहेगी दोस्तों बात करें इसके अगले फायदे की तो ये एंटी ओक्सिडेंट से भर लड़कर उम्र बढ़ने और अन्य संबंदित बीमारियों को दूर करने में काफी ज़्यादा हेलफुल साबित होते हैं दोस्तों तोचा को विभिन्द तरे की समस्याओं से राहत दिलाने में ये काफी मददकार होते हैं जैसे की टेनिंग, सन्बर्ण, रेशेस, आधी रोजाना छिलके समेट खीरा खाने से रूकी तोचा में नमील ओटाती है इसलिए ये नेचरल मोश्ची राज़र का भी काम करता है ये तोचा से तेल के निकलने के प्रक्रिया को कम करके मुहसों के निकलना कम कर देता है तो दोस्तो देखा आपने केवल एक खीरा और उस से भी ज़यदा उसका एक चिलका, कितने ज़यदा स्वास्ट वर्दक फायदे इसमें छुपे हुए होते हैं हमारे स्वास्ट के लिए आसे, फिर वचए हमारी आखों के लिए हो, हमारी तुचा के लिए हो, या मुटापे को दूर करने के लिए हो तो दोस्तों यही थी हमारी आज की एक न्यू फ्रेज जानकारी आप लोगों के लिए उम्मिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रू दमाएं वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए आप सबी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद